बिना ऐप के Oppo mobile में font style कैसे change करें। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है फिर से एक न्यू वीडियो में। एंड इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को बताने वाला हूं, अगर दोस्तों आप चाहते हैं Oppo के फ़ोन में बिना किसी ऐप की मदद से आप font style को चेंज करना, लेकिन आपको पता नहीं है, तो इस वीडियो को आप बिल्कुल ध्यान से देखिए। इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को इसी के बारे में बताने वाला हूं। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो Oppo के फ़ोन में बिना किसी ऐप की मदद से आप कैसे फ़ॉन्ट को चेंज कर सकते हैं, जो फ़ॉन्ट चाहे वो फ़ॉन्ट का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले आपको जो है फ़ॉन्ट का इस्तेमाल करने के लिए क्या करना है, आपको जो है आपके फ़ोन के अंदर एक एप्लीकेशन होता है जिसका नाम होता है थीम स्टोर। ये रहा थीम स्टोर, आप चाहे तो सर्च पे क्लिक करके सर्च कर सकते हैं। आपको क्या करना है, सीधा इस थीम स्टोर वाले ऐप को खोल लेना है, यानी ओपन कर लेना है। और जैसे ही ओपन करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस मिलता है। यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको ढेर सारा यहाँ पर जो है वॉलपेपर शो होता नजर आएगा, ठीक है। अब क्या करना है, ऊपर में आपको ऑप्शंस दिख रहा होगा जैसे कि होम, थीम, फॉन्ट, वॉलपेपर। आपको फॉन्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। फॉन्ट वाले ऑप्शन पे आप जैसे ही क्लिक कर देते हैं तो नीचे स्क्रॉल कीजिएगा तो यहाँ पर जो भी फ्री फॉन्ट होगा वो सब के सब यहाँ पर आ जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। अब इसमें से आप जो भी फॉन्ट का आप इस्तेमाल करना चाहते हैं उसे आप यहाँ पर चूज़ कर लीजिए, ठीक है। अब जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी सारा फॉन्ट आपको मिलता है, और भी नीचे आइएगा तो यहाँ पर और भी काफ़ी सारा जो है फॉन्ट यहाँ पर देखने को मिल जाता है, ठीक है, कुछ इस तरीके से। अब font style को चेंज करने के लिए आपको करना क्या है, आपको जो है font style को चेंज करने के लिए डायरेक्ट आपको क्या करना है, उस पर क्लिक करना है। जैसे कि मुझे ये वाला इस्तेमाल करना है, सिंपली मैं इस पर क्लिक कर दूंगा। क्लिक करने के बाद ये कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस देखने को मिल जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे आपको करना क्या है, आपको यहाँ पर अप्लाई वाला नीचे में बटन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है तो ये डाउनलोड होगा। डाउनलोड होने के बाद यहाँ पर जो है अप्लाई हो जाएगा सक्सेसफुली। अप्लाई पे क्लिक कीजिएगा तो आपका जो फॉन्ट है यहाँ पर सक्सेसफुली अप्लाई हो जाएगा। बैक आ जाइए यहाँ से और आप देख सकते हैं, मैं अपना सेटिंग को ओपन करके दिखाता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो मेरा font style है वो यहाँ पर चेंज हो गया, बदल गया, आप जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं। एंड इस तरीके से आप Oppo के फ़ोन में जो है अपने font style को चेंज कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।